जय भीम, नमो बुद्धाय, मैं शैला। दो वर्ष की कड़ी मेहनत के बाद नई दिल्ली में जय भीम मिशन द्वारा Baudhha Dhamma दीक्षा कार्यक्रम सफल हुआ, जो ब्राह्मणवादियों को रास नहीं आया और दिल्ली सरकार में समाज कल्याण में मंत्री रहे rajendrapal gautam जी पर हमला बोल दिया गया कि हिंदू धर्म का अपमान हुआ है और कहा गया कि 22 प्रतिज्ञाओं के कारण हिंदू धर्म को ठेस पहुंची है, तो वो माफी मांगते हैं। सोचा था कि माफी मांगने से पीछा छूट जाएगा, लेकिन मामला बढ़ता गया। इस्तीफा देने के बाद मामले ने ज्यादा तुल पकड़ लिया और समर्थक भी सकते में आ गए। मीडिया ने भी घेराघारी शुरू कर दी। आप लोगों को याद होगा कि दिल्ली के बाद आम आदमी पार्टी ने पंजाब में सरकार बनाई, तब इन दोनों राज्यों के सरकारी कार्यालयों और शैक्षणिक संस्थानों में डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर की फोटो तत्काल प्रभाव से लगा दी गई है। तब बहुजनों को लगा कि आप पार्टी बाबा साहब के विचारधारा पर चलने वाली पार्टी है। अब इन्हीं 22 प्रतिज्ञाओं से उन्हें आपत्ति है। अगर यह गलत है तो बाबा साहब Dr. Ambedkar ऐसी गलती पहले भी कर चुके हैं। अगर ये सब जानते हैं तो कहीं इसके पीछे Baudhha Dhamma का आकर्षण ब्राह्मणों के फजीहत का कारण तो नहीं बन रहा है।
आज हम ये ऐलान करते हैं कि पंजाब में सरकार बनने के बाद पंजाब सरकार के किसी भी दफ्तर में सीएम की या किसी भी नेता की फोटो नहीं लगाई जाएगी। बाबा साहब अंबेडकर और शहीद आजम भगत सिंह की तस्वीर पंजाब सरकार के हर दफ्तर के अंदर लगाई जाएगी।
अगर बाबा साहब के विचारों को मानते तो फोटो लगाने वाले हीरो kejriwal जी राजेंद्र पाल जी से शायद इस्तीफा मांगने की हिम्मत ना करते। कहा जाता है भावना और प्रचार के चकाचौंध में जनता गुमराह हो जाती है। अक्सर डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर को मानने वाले फोटो से ही प्रभावित हो रहे हैं, सवाल जवाब नहीं कर रहे हैं कि विचारों का क्या होगा। भाजपा ने भी अंबेडकर सर्किल बनाया जो दिल्ली, महू, नागपुर से होते हुए चैत्य भूमि बंबई तक पहुंचता है। भारतीय जनता पार्टी और आम आदमी पार्टी से पूछना चाहिए कि क्या उनका प्रेम फोटो तक ही सीमित है या बाबा साहब के विचारों से भी कोई लेना देना है। अगर इस मामले को देखा जाए तो ये सब इनके वोट बैंक का हिस्सा हो सकता है। तर्क और सत्य के आधार पर यह कहा जा रहा है कि जिन 22 प्रतिज्ञाओं को लेकर ये बखेड़ा खड़ा हुआ है, इस कार्यक्रम में वो मंत्री भी मौजूद थे जिन्हें rajendrapal gautam जी की जगह मंत्री बनाया गया है। अब आने वाले दिनों में चुनाव को लेकर ये पार्टियां वैसे भी बाबा साहब को लेकर और सक्रिय हो जाएगी, जिसे देखते हुए अब पूरे देश में सवाल खड़ा किया जा सकता है कि क्या बीजेपी और आम आदमी पार्टी को डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर के फोटो से ही प्रेम है और विचारों से इतनी नफरत।
जब जब हम सवाल कर रहे हैं तो ये भी याद रखें कि बाबा साहब के अनुयायी भी जुबान से ही 22 प्रतिज्ञाओं की रट न लगाए, बल्कि वो 22 प्रतिज्ञाएं अपने जीवन आचरण का हिस्सा हो। आपके इस पर क्या विचार है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही अन्य खबरों के लिए आज ही Equality News के फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपसे जुड़े हर ज़रूरी मुद्दों को सही तरीके से उठाने का हम हर संभव प्रयास कर रहे हैं। इसमें आपकी मदद हमारी ताकत बनेगी। फेसबुक पर वीडियो के नीचे स्टार ऑप्शन पर क्लिक कर आप हमारी आर्थिक मदद भी कर सकते हैं। धन्यवाद।